नमस्कार दोस्तों, ऑल फार्मिंग आइडिया में आपका स्वागत है। सबसे पहले हम मेथी के बारे में जान लेते हैं कि मेथी एक वनस्पति है जिसका पौधा एक फुट से छोटा होता है। इसकी पत्तियाँ साग बनाने के काम आती है तथा इनके दाने मसाले के रूप में प्रयुक्त होते हैं। स्वास्थ्य की दृष्टि से यह बहुत गुणकारी है। तो आइए दोस्तों, हम अपने घर पर कुदरती खाद की मदद से मेथी यानी कि fenugreek को कैसे उगाते हैं वह सीखते हैं। दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले हमें ज़मीन को खोद के तोड़ लेना है। उसके अंदर मिट्टी के बड़े टुकड़े हो उनको भी तोड़ लेना है। फिर हमें ज़मीन को समांतर कर लेना है। इसके बाद हमें 24 घंटों के लिए ज़मीन को ऐसे ही छोड़ देना है। अब हमें यहाँ इस वीडियो में जैसे बताया है वैसे दूसरे दिन मिट्टी को अलग थलग कर लेना है और उसके अंदर से छोटे कंकड़ पत्थर और मिट्टी के बड़े टुकड़ों को निकाल लेना है। इसके बाद हमें इस मिट्टी को फिर से समांतर कर लेना है। समांतर कर लेने के बाद हमें इस मिट्टी में गाय और भैंस के गोबर से बनाई हुई कुदरती खाद को डालना है। यहाँ मैंने वैसे ही खाद को थोड़े दिन सुखा के बारीक पाउडर के रूप में तैयार की है। खाद डालने के बाद हमें उसे मिट्टी में हाथ से बराबर मिश्र कर लेना है और अच्छी तरह से सपाट बना लेनी है। अब हमें इस तरह से एक डंडी की मदद से आधे इंच गहरी लाइन बनानी है और लाइन बनाते वक्त यह ध्यान रखना है कि पूरी जगह का संपूर्ण इस्तेमाल हो, क्योंकि मेथी के जो बीज होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं और उनके पौधे भी बहुत छोटे होते हैं।
अब लाइंस को तैयार हो जाने के बाद हमें मेथी के बीज को ज़रूरत के हिसाब से पॉलीथीन की बैग में से अपने हाथ में लेने हैं और उनको इन लाइन के बीच में डाल लेना है। अगर आपको लगे कि आपको ज़्यादा नहीं डालने हैं तो आप बीजों की मात्रा थोड़ी कम रखिए। यह बीज बोने की प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद आप बीजों के ऊपर हल्की सी मिट्टी की एक परत अपने हाथों से इस तरह डाल लें और ध्यान रखें कि मिट्टी की परत ज़्यादा या कम न हो जाए। अब आगे हमें इस जगह को पहले हल्के पानी के फवारे से भिगो देना है, उसके बाद हमें पूरी जगह पानी से बराबर भिगो देना है। यहाँ हमारा ज़मीन खोदने से बीज को बोने तक का काम खत्म होता है। बस अब हमें तीन से चार दिनों तक मेथी के दानों के उगने की राह देखनी है। तीन से चार दिनों के बाद आप यहाँ देख सकते हैं वैसे मेथी के पौधे उग गए हैं। बस आपको अब इनको समय से पानी देते रहना है और हमें इन्हें अब वापस खाद नहीं देना है। और जब आपको लगे कि यह पौधे अब सब्जी बनाने के लिए पर्याप्त आकार के हो गए, तब आप इन्हें ब्लेड की मदद से काट लें और इसे फिर से पानी दे दें, तो इससे यह पौधे फिर से बढ़ने लगेंगे। इससे आप एक ही पौधे के पत्तों को दो से तीन बार इस्तेमाल कर सकेंगे। और आखिर में आप ज़रूर से हमारा हौसला अफजाई के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पे एक लाइक और कमेंट ज़रूर से करें। आपका शुक्रिया।